मानवता की दिव्विजोद से खिली-खिली है जिन्दगी प्यार करे मानव मानव से यही करे मिल बंद की सच मुझ, मानवता एक ऐसा शब्द है जिसे सुनते ही हमारे जहन में तरह तरह की भाव भंगिमाय तेरने लगती है मानव जाती के लिए निस्वार्थ भाव से की जाने वाली सेवा ही मानवता शब्द को परिभाशत करती है मानवता शब्द सारे धर्मों को अपने आप में समेटे हुए है आज समाज में मानफता को कई रूप देखने को मिलते है परंतु सच्ची मानफता वही है जो हमें मन, कर्म और वचन से दूसरों के लिए जीना सिखाती है परुपकार की भावना ही मानफता की जड़ को मजबूत करती है मानफता की और बढ़ने के लिए प्रेम और भायचारी के भावना का होना आवशक है आज प्रेम के अभाव में पूरा समाज तनाव के गेरे में है क्योंकि हमारे अंदर समर्पन का भाव नहीं रहा हम जिम्मेदारियों से भागने लगे है जुवेक्ति दूसरों की सहयता के लिए हमेशा तयार रहता है भगवान भी उसकी सहयता करते है सबकी सहयता करने का मतलब है अपनी सहयता क्योंकि जब हम ज़रूरत मंदों की सहयता सचे मन से करते है तो हमें दिली खुशी मिलती है आपको जो है उसमें कुछ ऐसी संतुष्टी प्राफ्त होती है कि आप यह सोचते हैं कि मैंने कुछ अच्छा किया किसी के लिए किया और मैंने उसके लिए किसी फल की इच्छा नहीं रखी हम जात पात में बेवज़ा फस जाते हैं अगर हम सारे धर्मों को छोड़ मानफ्ता धर्म को अपना ले और बिना कुछ की आशा किये बस दूसरों के लिए कुछ करें तो इससे हमें आत्मसंतुष्टी के साथ साथ खुशी भी होगी इसलिए जरूरत है तो बस अपनी तरफ से एक कदम बढ़ाने की मानफ्ता ही पहला धर्म है जब हम प्राणी मात्र से प्रेम करेंगे तो फिर उस दिन से काला गोरा हिंदु मुस्लिम का भेट भाव खत्म हो जाएगा निस्वार्थ भाव से दूसरों की मदद के लिए किये गए सभी कारे किसी ना किसी रूप में हमारे जीवन के लिए शुब फल्दाई होते हैं और हमारे वेक्तित्व को महान बनाने में महत पून भूमिकाने भाते हैं किसी ने सच ही कहा है औरों के लिए जो जीता है औरों के लिए जो मरता है उसका हर आशू रामायन, हर कर्म ही उसकी गीता है